Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग DRDO CEPTAM 10 A&A की ओर से जो जॉब नोटिफिकेशन निकला है, जो कि Stenographer के लिए है, क्लर्क। क्लर्क में क्या आ जाता है, administrative assistant and store and security assistant, driver, driver में क्या vehicle operator and fire engine driver और फायरमैन, इतने सारे पोस्ट पे जो जॉब नोटिफिकेशन निकला है, तो इसी का हम लोग जो तैयारी है, जो क्लास है, वो कंटिन्यू कर रहे हैं। तो आज का जो ये क्लास है Reasoning का, इसका हम लोग Class 2 देख रहे हैं, देख रहे हैं Previous Year का जो क्वेश्चन पेपर है उसका, किसका, Previous Year के क्वेश्चन पेपर का। और इसी तरह के क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे और ये क्वेश्चन हर एक एग्जाम में इसी पैटर्न पे पूछे जाते हैं, तो आपको भी ये क्वेश्चन देखना चाहिए, इसलिए ये क्लास लाया जा रहा है। ओके, तो देखिए आपको DRDO CEPTAM 10 A&A में 75 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 75 मार्क्स का, एक घंटा का, 1 आवर का पूरा एग्जाम होगा। जो कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, एप्टीट्यूड से, Reasoning से, General Awareness से और जनरल इंग्लिश से। तो चारों सब्जेक्ट का तैयारी है जो स्टडी विथ Crazy Guru के टी-, जो यूट्यूब चैनल है इस पे कराया जा रहा है। तो ये तो ऑनलाइन क्लास आ रहा है, वो भी फ्री में आप कर सकते हैं। सारा प्लेलिस्ट बना हुआ है, नहीं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सबका प्लेलिस्ट का अलग-अलग लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप बेहतर तैयारी कर सकते हैं। लेकिन आप लोगों को हम बता दें कि अगर आप लोग, ये तो ऑनलाइन हो गया, online plus offline is equal to selection. Online भी क्लास करना है is equal to offline. Offline कैसे पढ़ना है, देखिए study with Crazy Guru team द्वारा जो 75 क्वेश्चन आएंगे उसी नया जो एग्जाम पैटर्न है उसी आधार पे क्या किया गया है, ई बुक तैयार किया गया है। ई बुक बोले तो जो पीडीएफ फॉर्मेट में आपका, आपके पास जाएगा और पीडीएफ में पासवर्ड रहेगा, पासवर्ड आपके अनुसार हो सकता है, जो कि एप्टीट्यूड, Reasoning, General Awareness और जनरल इंग्लिश चारों सब्जेक्ट का ई बुक तैयार कर लिया गया है और टेस्ट सीरीज का भी ई बुक तैयार कर लिया गया है। अगर आप चाह रहे हैं जो ई बुक प्राप्त करें तो इसका चार्ज है, मेंटेनेंस चार्ज कितना, 100 रुपीज है, लेकिन अभी आपको ये 70 रुपीज में मिल जा रहा है। फिर टाइम आने पे ये कितना, 100 रुपीज हो जाएगा। अभी 30% डिस्काउंट है। अब बोलिएगा सर जल्दी ये तो बता दीजिए जो पेमेंट कहाँ करना है। तो देखिए ये जो नंबर दिया गया है कौन सा, seven five six four eight six four four five nine, ये नंबर शशि कुमार के नाम से सेव कर लीजिए। इसी नंबर पे आपको पेमेंट करना है। अगर नंबर के माध्यम से आप नहीं कर पा रहे हैं तो इसी नंबर पे को सेव करके व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए और मैं आपको स्कैनर सेंड कर दूंगा, उस, उसके थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। कितना, मात्र 70 रुपीज। ओके, 70 रुपीज में आपको ऑल सब्जेक्ट, ऑल सब्जेक्ट बोले तो एप्टीट्यूड भी, Reasoning भी, जीके General Awareness भी और जे-, जनरल इंग्लिश भी, ये चारों सब्जेक्ट का ई बुक आप प्राप्त कर सकते हैं। और ये 70 रुपीज मेंटेनेंस चार्ज लिया जा रहा है। ओके, चलिए अगर देखते हैं आज का जो टेस्ट, जो Previous Year का क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर 1 से 10 तक जो देख चुके थे, तो आज का ये 11 है, तो क्या है देखते हैं। दे-, और सबका प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहां से जाके आप देख सकते हैं। क्या है, दी गई दो संख्याओं को, दो संख्याओं, दो अंक नहीं, दो संख्याओं, दो अंक नहीं बोला है, दो संख्या, जैसे एक ये संख्या हो सकता है, ये संख्या संख्या ही को परस्पर बदलने पर निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण सही हो जाएगा। तो वो दो संख्या कौन कौन सा है, तो देखिए 44 है और 19 है, यानी कि 44 और 19 है। तो 44 के जगह पे उन, सॉरी ये 15 नहीं 19 है, 44 के जगह पर 19 और 19 के जगह पे 44, ये दोनों आपस में बदल लिए जाएंगे तो ये इसके बराबर आ, आते हैं कि नहीं ये पूछ रहा है। तो देख रहे जैसे देखिए इसमें भी समीकरण वन में 44 यहाँ पे है यानी कि 44, और यहाँ 19 यानी कि 19 यहाँ पे है, तो ये 44 के जगह 19 यानी 44 के जगह 19 यानी 44 के जगह 19 और 19 के जगह 44 कर देना है। सेम उसी तरह समीकरण दो में भी नौ, देखिए ये 19 यहाँ पे है और 44 यहाँ आसपास ही है, तो इसके जगह 44 के जगह 19 और 19 के जगह 44, 19 की जगह 44 और 44 के जगह 19 चेंज करके देखना है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। समीकरण वन में, समीकरण वन को पहले कैलकुलेट करते हैं, उसके बाद समीकरण टू को भी कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं क्या है। देखिए समीकरण वन में ये जो समीकरण है वो क्वेश्चन में दिया गया है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, 44 है यहाँ पे हम लोग 19 डालेंगे और 19 के जगह 44 डालेंगे। देखिए है ना, दो सौ तीन प्लस दो सौ तीन प्लस चवालीस यानी कि दो सौ तीन प्लस चवालीस, चवालीस के जगह उन्नीस आ गया, माइनस सत्ताईस इंटू गुना चवालीस, यहाँ गुना जो चवालीस है यहाँ उन्नीस था ना तो यहाँ चवालीस हो गया, भागा इलेवन। अब इसमें एक ट्रिक आपको पता रहना चाहिए, क्या पहले का करी, ये जो बचपन से ही पढ़ते आ रहे, तब करी भागा, ओकरा बाद गुना तब जोड़ घटावा, वो ये मतलब कहावत है। कैसे, पहले गुना का का मतलब का को हटा के गुना करना है, उसके बाद भाग करना है, और ये जो साइन वाला गुना रहेगा वो उसके बाद करना है, तब जोड़ और तब घटावा। तो इसमें क्या आपको दिख रहा है, देखिए ये तो प्लस है, माइनस है, गुना है और ये भाग है, तो पहले अपने को क्या करना है, भाग वाला करना है। तो चवालीस भागा चवालीस भागा ग्यारह कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा, ये फोर आ गया। उसके बाद अब क्या, जैसे पहले का करी तब करी भागा गुना, तो अब गुना होगा ना, तो सत्ताईस में चार से गुना करेंगे तो एक सौ आठ आ जाएगा। उसके बाद अब क्या है, तब जोड़ आ तब घटावा, तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, पहले जोड़ेंगे। जोड़ने के लिए देखिए दो सौ तीन प्लस उन्नीस और ये कितना आ जाएगा दो सौ बाईस, और उसके बाद माइनस एक सौ आठ करेंगे, सबसे लास्ट में माइनस वाला, तो एक सौ चौदह, जो कि एक सौ चौदह के बराबर आ जाता है ना, देखिए एक सौ चौदह के बराबर आ गया, यानी कि संतुष्ट है। फिर समीकरण दो में देखते हैं, समीकरण दो में क्या करना है, उन्नीस के जगह चवालीस और चवालीस के जगह उन्नीस कर देना है, तो यहाँ तो आसपास ही है, यहाँ करके देखते हैं। देखिए समीकरण दो को पहले जैसे था वैसे हम लोगों ने लिख दिया है। उसके बाद अब क्या करेंगे, देखिए ये उन्नीस है भाग के बाद, तो यहाँ पे हम लोग चवालीस ले आए हैं, और ये यहाँ पे चवालीस है तो यहाँ पे उन्नीस ले आए हैं, तो वही सेम फार्मूला पे कीजिएगा। ये कैलकुलेशन का पार्ट आपका है, आपको वीडियो अभी रोकना है, कैलकुलेट कीजिएगा तो ये आ जाएगा कितना, 102 आ जाएगा। ओके, जो कि 120 के, यहाँ पे 120 है ना, 120 के बराबर है क्या 102, क्या 102 120 के बराबर है? नहीं ना, तो इसलिए ये जो है दूसरा जो संतुष्ट नहीं करता है। तो स्पष्ट रूप से हम देख सकते हैं कि केवल समीकरण एक ही संतुष्ट करता है कि 44 के जगह पर 19 और 19 के जगह पर 44 करेंगे तो वो जो इक्वल टू आ रहा है वो इक्वल टू बराबर हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, केवल एक, ऑप्शन बी फॉर बॉम्बे, यानी कि केवल एक संतुष्ट कर रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, देखिए चार, क्वेश्चन नंबर बारह, चार पुरुष P one, P two, P P three और पी फोर एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके, किधर, उत्तर की ओर मुख करके, आवश्यक नहीं है कि इसी क्रम में हो, ये क्वेश्चन में बोला गया है, लेकिन ये समझ लीजिए P one, P two, P three और पी फोर उत्तर की ओर मुख करके, क्या मान लीजिए उत्तर इधर ले लेते हैं तो दक्षिण इधर ले, लेना पड़ेगा, तो इधर इस साइड मुख करके चार व्यक्ति क्या बैठे हुए हैं। अब कौन कहाँ पे है तो ये यहाँ से पता चलेगा। और चार महिलाएं A one, A two, A three, A four एक ही पंक्ति में इन पुरुषों को पुरुष के मुख की ओर मुख करके, यानी कि मान लीजिए इधर उत्तर की ओर मुख करके बैठे हैं चारों, तो क्या अगर मान लीजिए चार महिला बोला है जी इन पुरुष की ओर मुख करके, तो ये दक्षिण की ओर मुख करके बैठेंगे ना। तो याद रखिएगा इसमें क्या है, अगर ऊपर वाला ट्रिक में जाइएगा तो इधर हमेशा दायां मान लेना है और इधर हमेशा बायां मार लेना मान मान लेना है। लेकिन एरो अगर उल्टा हो जाए, अपोजिट हो जाए, तो इधर क्या करना है, बायां मान लेना है, अपोजिट हो जाएगा ना, और इधर दायां। हमेशा याद रखिएगा एरो जब ऊपर की ओर रहे तो इधर जिधर आपका दाहिना हाथ रहे दायां मान लेना है और इधर बायां मान लेना है। अगर एरो क्या रहे, अपोजिट रहे तो उल्टा हो जाएगा, इधर आपका जो जिधर से आप लिख रहे हैं उधर बायां मान लेना, इधर दाहिना मान लेना है। ये ट्रिक समझ गए, ये क्वेश्चन ये उड़ा दीजिएगा। देखते हैं उसके बाद, देखिए तो मुख करके बैठी हुई है महिला, तो देखिए पी पी वन और पी फोर छोरों पर बैठे हुए हैं। मान लीजिए पी वन और पी टू, पी वन इधर होगा तो पी फोर इधर होगा। अगर पी फोर और इधर की ओर मुख, अगर पी वन इधर होगा तो पी फोर, ये हमें पता नहीं है कि पी वन दायां साइड है कि बायां साइड है, लेकिन अब आगे कथन आएगा उसमें पता चल जाएगा। उसके बाद देखिए ए थ्री और पी टू एक दूसरे के सामने बैठे हुए हैं, यानी कि मान लीजिए देखिए ऐसे ऐसे हम लोग जो दिया गया है, तो देखिए ये नॉर्थ यानी कि ऊपर हम लोग उत्तर मान लेंगे, नीचे दक्षिण यानी कि साउथ मान लेंगे। तो देखिए पी जो पुरुष है वो इधर की ओर मुंह करके बैठेगा, नॉर्थ की ओर, ऊपर की ओर, तो इसके बाद यहाँ पे ये बोला है कि जो पी वन और पी फोर एक दूसरे, एक दोनों छोर पे बैठे हुए हैं और ए थ्री के आप सामने कौन? पी टू बैठा हुआ है। ए फोर ए थ्री के बाईं ओर बैठा हुआ है। यहाँ से अब हम लोगों को पता चलेगा कैसे, देखिए यहाँ से भी ना एक स्टेप और आगे जाना पड़ेगा। ए फोर है जो ए थ्री के किधर बाईं ओर बैठा हुआ है तथा दूसरे स्थान पर बैठी है। आप ध्यान रखिएगा ये दूसरे स्थान पे बैठे लेकिन बाईं ओर बैठी हुई है। और उसके बाद देखिए पी फोर ए वन के सामने बैठा हुआ, ए वन और ए फोर छोरों पर बैठी हुई है। तब मान लीजिए कि यहाँ पे, यहाँ से आपको ये पकड़ना है, ए वन और ए फोर क्या दोनों छोर पे बैठा है। मान लीजिए यहाँ ए फोर है तो यहाँ ए ए वन हो जाएगा, अगर यहाँ ए वन है तो यहाँ ए फोर हो जाएगा। अब ये कंफर्म कैसे करें कि ए फोर दायां है कि ए फोर बायां है, तो यहाँ से आपको पता चलेगा। ये तो समझ गए ए वन और ए फोर कहाँ छोरों पर बैठा हुआ है। तो क्या करना है आपको ये देखना है, ये देखिए ए थ्री ए थ्री और पी पी टू है जो एक दूसरे के आमने सामने बैठे हैं, लेकिन ए थ्री ए ए फोर है जो ए ए थ्री के बाईं ओर बैठा हुआ है। तो अब यहाँ से हम लोग पकड़ेंगे, जो देखिए, और ये भी ध्यान रखिएगा ए थ्री है जो ए फोर है ए थ्री के बाईं ओर बैठा है और दूसरे स्थान पर बैठी है। तो दूसरे स्थान पर कौन? ए थ्री होगा, क्योंकि ये जानते हैं कि जो कॉर्नर पे बैठेगी वो कौन होगा, तो ए फोर होगा। तो यहाँ से हम लोग ये देखेंगे कि ये देखिए महिला तो इस साइड में मतलब साउथ की ओर मुंह करके, तो इधर बायां हो जाएगा आ इधर दाहिना हो जाएगा। तो ए थ्री और दूसरे स्थान पर ए थ्री यहाँ देंगे तब ना ए फोर इसके दूसरे स्थान पर दाहिना बायां साइड मतलब इधर ए फोर आ जाएगा। तो यहाँ से ये हमें पता चल गया है कि ए फोर के कितने दूसरे स्थान पर, ए थ्री के दूसरे स्थान पर यानी कि इस साइड है तो बायां से दूसरे स्थान पे कौन ए फोर बैठा हुआ है, यानी कि ए फोर इधर हो गया, ए थ्री यहाँ होगा, तो ए वन यहाँ हो जाएगा, तो ए टू यानी कि महिला वाला ग्रुप का हमें पता चल गया है। तो महिला वाला ग्रुप का हमें पता चल गया है। उसके बाद क्या है, तो उसके बाद ये भी बोला है, देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ए थ्री और पी टू एक दूसरे के आमने सामने बैठा हुआ है। तो पी टू कहाँ पे है, ए थ्री के सामने हो आ जाएंगे। ओके, यहाँ पे आ जाएगा क्योंकि पी टू क्या है, पुरुष है और ए थ्री क्या है, महिला है। तो महिला है। उसके बाद देखते हैं क्या है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको ए और उसके बाद अगला कथन क्या बोला है, ए पी वन और पी फोर तो दोनों छोरों पर है और ए थ्री और पी टू एक दूसरे के सामने सामने बैठे हैं। ओके, तो एक दूसरे के सामने बैठे हुए हैं ए ए थ्री और, और ए फोर और ए थ्री के बाईं ओर दूसरे स्थान पर ये भी देख चुके हैं। पी फोर है जो ए फोर के सामने बैठा हुआ है। अब हमें देखिए यहाँ तो हम लोगों ने निकाल लिया था, ए वन यहाँ है, ए थ्री यहाँ है, ए टू यहाँ है और ए फोर यहाँ है। तो अब क्या है कि ए वन है ना, ए वन के सामने पी फोर, अब हमें यहाँ पता चल गया। देखिए पी फोर यहाँ दाहिना ये बायां तरफ है, बायां इधर इधर हो जाएगा पुरुष वाले में और दायां इधर हो जाएगा। अगर महिला वाले में करें, महिला वाले में क्यों, क्योंकि वो इस, इस साइड मुंह करके बैठी हुई है, तो इधर बायां हो जाएगा आ इधर क्या हो जाएगा, दाहिना हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, ऐसा मतलब, आ, देखने को मिलेगा। तो क्या है कि ये बोल दिया है जो ए वन पी फोर के सामने है, तो ये भी स्पष्ट है। पहला ही पंक्ति में देखिए यहाँ पे है ना, पहला ही पंक्ति में पी वन और पी फोर छोरे पे बैठा हुआ है, तो हमको ये पता चल गया पी फोर इस छोर पे है, तो क्या हो जाएगा, पी वन इस छोर पे आ जाएगा। और ये क्वेश्चन में ही बोला गया था कि ए थ्री के सामने कौन है, पी टू है, तो ए थ्री के सामने पी टू है, तो ए टू के सामने कौन आ जाएगा, क्योंकि एक ही बचेगा, पी थ्री आ जाएगा। तब क्या, अब, अब क्या क्वेश्चन पूछा है, देखिए निम्नलिखित में से कौन, कौन सा कथन सही है ये पूछा है। तो एक में देखते हैं, कथन नंबर वन क्या बोलता है, ए फोर पी वन के सामने बैठी है। ए, ए फोर पी वन के सामने बैठी है क्या, देखते हैं ए फोर पी वन के सामने, बिल्कुल सही है। ए फोर क्या महिला है और पी वन पुरुष है, तो इसके सामने बैठी हुई है ना, तो कथन वन सही हो गया। उसके बाद देखिए क्या है, ए, ए, कथन दो में क्या बोलता है, पी फोर उस पुरुष के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठी है जो ए फोर के सामने बैठी हुई है। ये देखिए क्या बोला है, पी फोर उस पुरुष के बाईं ओर दूसरे स्थान पर, पी, पी फोर उस पुरुष के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठी हो जो ए टू के सामने बैठा हो। तो बाईं ओर यानी कि बाईं इधर, देखिए पुरुष वाला में बाईं इधर आ जाएगा और दाहिना इधर आ जाएगा, महिला वाला में उल्टा हो जाएगा क्योंकि एरो इस साइड है, पुरुष वाला में एरो ऊपर की साइड है। तो ये बोला है जो पी फोर है जो ए टू के सामने जो पुरुष बैठा है उसके बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, बिल्कुल सही है। ये पहला स्थान ये हो गया, दूसरा स्थान ये हो गया, यानी कि कथन जो दो है वो भी अपना सही हो गया, यानी कि एक और दो दोनों सही हो गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर डी फॉर दिल्ली हो जाएगा, वन और टू दोनों सही हो जाएगा। ओके, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन थर्टीन देखते हैं। थर्टीन क्या है, उस विकल्प का चयन करें जिसमें दी गई आकृति को अंत अंतर्निहित है, यानी कि ये जो आकृति, ये जो आप दिख दिख रहा है तो ये आकृति इसमें आना चाहिए। तो देखते हैं, देखिए यहाँ पे आप, आप अगर ऐसे देखेंगे, ऐसे गया, ऐसे गया, ऐसे गया, ये नीचे आ गया, ऊपर जाना चाहिए ना, तो यानी कि ए नहीं होगा। उसके बाद बी में देखते हैं, ये देखिए यहाँ से ऐसे गया, ऐसे गया और ऐसे आके ऐ-, ऐसे जाना चाहिए, लेकिन ऐसे ऊपर यहाँ पे निकला हुआ नहीं है, तो ये भी नहीं होगा। उसके बाद सी में देखते हैं, सी में क्या है कि ये देखिए यहाँ से ऐसे आया, ऐसे गया, ऐसे गया और उसके बाद फिर क्या, द और ब, जो ट्रिक है वो हम हमेशा बोल रहे हैं जी इधर दाहिना हो जाएगा, फिर दाहिना साइड गया। उसके बाद जिधर आपका हाथ रहेगा ना लिखने के क्रम में वो दाहिना हो जाएगा, और जिधर आपका बायां हाथ रहेगा उधर बाहिना हो, बा, बायां साइड हो जाएगा, फिर ऊपर चला गया। ये आपको दिख रहा है, देखिए ऐसे आया, ऐसे आया, ऐसे, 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 तो ऐसे आया, ऐसे आया, ऐसे, इसमें भी आ रहा है, यानी कि सी पूरा पूर्ण रूपेण मैच खा रहा है। लेकिन यहाँ पे देखिए आप बोलिएगा सर एक बात बताइए डी में नहीं होगा क्या, तो डी में देखते हैं, डी में देखिए ऐसे तो आया, उसके बाद फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया, फिर ऐसे गया, डी भी है, ये नहीं हम बोल रहे हैं डी नहीं है, लेकिन सी और डी दोनों है, लेकिन जो पूर्ण रूपेण है जो ये आपको सी आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या है कभी-कभी आपको ये नीचे आया है और ऊपर चला गया है, यानी कि सी ऑप्शन इसका अगर सी और डी रहता तो दोनों हो जाता, लेकिन आपका अभी इसमें आंसर सी हो जाएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं क्या है। निम्न में दिए गए दिए गए विकल्प विकल्प में से दिए गए विकल्प में से उस अक्षर समूह का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में से प्रश्न चिन्ह के स्थान पे, यानी सीरीज का क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन मार्क है इसके स्थान पे आ रहे हो ये पूछा है। तो क्या है, जी एफ है, उसके बाद के आई है, उसके बाद ओ एल है और एस ओ है, और अगला टर्म दो जो अल्फाबेट है वो क्या आएगा, ए बी सी डी का जो अक्षर अल्फाबेट है अक्षर है वो क्या आएगा ये पूछा है। तो क्या करना है अपने को, तो वही सिंपल, इसमें पहला पकड़ना है और इसमें पहला को पहला से मैच करना है, फिर इसमें दूसरा को दूसरा के दूसरा से मैच करना है। तो जी को के के साथ रिलेशन करेंगे, फिर के को ओ के साथ, ओ को फिर से किसके साथ, एस के साथ। तो देखते हैं जी में अगर हम लोग चार स्टेप आगे, जी से चार स्टेप आगे A B C D, A B C D में अगर जी से चार चार स्टेप आगे जाएंगे तो के आ जाएगा। सेम उसी तरह तक के से अगर हम लोग चार स्टेप आगे जाएंगे तो ओ आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ओ आ जाएगा। देखिए के से हम लोग अगर चार स्टेप आगे जाएंगे तो ओ आ जाएगा, फिर ओ से हम लोग चार स्टेप आगे जाएंगे तो एस आ जाएगा। ये जो टेबल है जो ए बी सी डी, देखिए हम यहाँ पे टेबल भी रखे हुए हैं, ए से लेके जेड तक, एक बार सीधा क्रम में बोले तो कैसे, ए को हम लोग एक, ए, मतलब एक दो तीन चार यानी कि जेड तक छब्बीस अंक तक लिख सकते हैं ना, और एक बार जेड से लेकर ए तक यानी कि उल्टा क्रम में, ये खून में घुसा रहना चाहिए। ये टेबल हर एक क्लास में हम दिखाते हैं और ये टेबल आप कहीं लिख के अपने दीवार पे चिपका दीजिए। और, और क्या इसके साथ वन का स्क्वायर से लेके थर्टी का स्क्वायर तक, उसके बाद और क्या वन का क्यू से लेके ट्वेंटी का क्यू तक, ये तीन टेबल आपके खून में घुसा रहना चाहिए। रीजनिंग और एप्टीट्यूड में ये बहुत अहम है, मतलब महत्वपूर्ण है। इसके बगैर आप मतलब ये क्या है, ये अगर सही से अगर खून में घुसा लीजिएगा तो वहाँ टाइम बचेगा, क्योंकि देखिए सेवेंटी फाइव क्वेश्चन है और मात्र सिक्सटी मिनट आपको टाइम मिलेगा, तो अभी से मेहनत करना पड़ेगा ना। जैसे आप एग्जाम देने जाते हैं तो वहाँ पहले ही मेहनत करके जाते हैं ना, ताकि वहाँ पे टाइम ज़्यादा ना लगे, वहाँ जाके आपको रिसर्च नहीं ना करना है। तो चलिए देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे क्या है कि जैसे देखिए यहाँ पे क्या बोला था, जी से सीरीज का क्वेश्चन था, जो जी से अगर चार आगे जाएंगे तो जी से चार फोर स्टेप आगे जाएंगे तो क्या आ रहा है कि नहीं, तो देखते हैं यहाँ पे चार फोर स्टेप आगे जाने पर कहाँ है, कहाँ है टेबल, देखिए जी कहाँ पे है, जी यहाँ पे है। जी को छोड़ के एच एक दो तीन चार यानी कि चौथा स्थान पे के आ गया है। तो सेम उसी तरह सब में अगर चार आगे जाएंगे ना तो अपना ये रिजल्ट मिल रहा है। जी से चार आगे गए तो के आ गया, के से चार आगे गए तो ओ आ गया, ओ से चार स्टेप आगे गए तो एस आ गया, एस से फिर क्या है आगे पूछा है जो क्या होगा, एस के बाद देखिए यहाँ तक एस तक रोक दिया है, एस से आगे पूछा है, तो एस से अगर हम लोग चार स्टेप आगे जाएंगे, तो एस से अगर हम लोग चार स्टेप आगे जाएंगे तो यहाँ पे डब्लू आ जाएगा। तो ये तो हमें पता चल गया जो शुरुआत वाला रहेगा वो डब्लू रहेगा। तो ए और डी तो गया क्योंकि डब्लू यहाँ है और यहाँ शुरुआत में, तो बी और सी का लड़ाई है, तो बी और सी के लड़ाई में फिर अब हम लोग क्या देखते हैं, ये जो पहला में दूसरा है एफ है और ये आई है, के आई है, आई के साथ रिलेशन करते हैं, आई को फिर एल के साथ करेंगे, एल को फिर ओ के साथ करेंगे। तो देखते हैं एफ में हम लोग कितने स्टेप आगे जाएंगे, एफ में हम लोग जैसे तीन स्टेप आगे जाएंगे तो आई आ जाएगा, आई में फिर तीन स्टेप आगे जाएंगे तो एल आ जाएगा। तो एल यहाँ पे लिखा है ना, देखिए जै-, जैसे एफ से तीन स्टेप जाने पर आई आ गया, आई से तीन स्टेप आगे जाने पर एल आ गया, एल से तीन स्टेप आगे जाएंगे तो ओ आ जाएगा, फिर ओ से हम लोग अगर तीन स्टेप आगे जाएंगे, ओ से अगर तीन स्टेप आगे जाएंगे तो आर आ जाएगा, यानी कि डब्ल्यू, डब्ल्यू आर इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो कहाँ पे है W R, option number B में इसका सही आंसर होगा। ओके, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, देखिए क्या है। पांच व्यक्तियों P Q R S T एक सीधी पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके बैठे हुए, उत्तर की ओर यानी ऊपर की ओर, हम लोग उत्तर ऊपर मानते हैं, उत्तर उत्तर यानी कि नॉर्थ हम लोग ऊपर मानते हैं और दक्षिण हम लोग नीचे मानते हैं साउथ। तो ऊपर की ओर नॉर्थ की ओर मुंह करके बैठे हुए कौन कौन, P Q R R S, okay P Q R S और टी, पांच लोग बैठे हुए हैं। क्यू एस के बाएं निकट निकटतम स्थान पर बैठा है। क्यू है जो एस के, जो क्यू है जो एस के, हमेशा याद रखिएगा बायां द और ब वाला जो ट्रिक है ना, दाहिना इधर अगर ऊपर की ओर मुख करके बैठा है तो नीचे वाला में उल्टा हो जाता है, और दायां, दायां इधर और बायां इधर मान लेना है। और यहाँ पे क्या बोला है, क्यू एस के बाएं निकटतम स्थान पे बैठे हुए। अब क्या ये नहीं बोला कितने स्थान पर, क्यू है जो बस एस के किधर बैठा है, वो बाएं बैठे, बाएं बैठा हुआ है। मान लीजिए एस यहाँ है तो क्यू इधर कहीं बैठा होगा, है ना। देखिए एस यहाँ पे अगर हम लोग इसको ऐसे देखते हैं तो देखिए क्यू यहाँ पे है तो एस यहाँ पे किधर, मान लीजिए क्यू, क्यू के दाएं स्थान पे कौन होगा, दाएं स्थान पर एस होगा, और एस के बाएं स्थान पे कौन होगा, क्यू होगा। तो ये यहाँ पे बोला गया है। उसके बाद क्या है, क्या बोला है उसके बाद देखिए आर और टी के मध्य केवल तीन व्यक्ति बैठे हुए हैं। आर और टी के मध्य केवल तीन व्यक्ति, और टोटल व्यक्ति कितने हैं, टोटल व्यक्ति पांच है। तो इससे हमें ये देखिए यहाँ से हमें ये कंफर्मेशन मिल गया है जो आर और टी है जो के क्या दोनों जो कॉर्नर पे बैठे हैं, आर और टी है, आर और टी है जो कॉर्नर पे बैठे हैं। क्योंकि देखिए अगर मान लीजिए आर यहाँ है, टी यहाँ है, तो टी इसके बीच में तीन बैठेंगे तो टोटल करेंगे आर मिला के और टी मिला के तो पांच हो जाएगा ना। तो ये समझ में आ गया आर और टी के बीच में तीन है तो ये दो और ये बीच वाले तीन यानी कि टोटल पांच हो गए। यानी कि आर या तो दायां तरफ से हो सकता है कॉर्नर पे, नहीं तो बायां तरफ से। नेक्स्ट जो स्टेटमेंट दिया गया है उस स्टेटमेंट से हम लोग देखते हैं कि आर किस साइड है, दायां साइड है या बायां साइड है। उसके बाद देखिए पी है जो टी के बाएं निकट निकटतम स्थान पे बैठा है। तो यहाँ पे ये पता चल गया जो टी के बाएं, तो टी के बाएं यानी कि यह हमको ये पता चल गया है टी अगर इधर रहेगा तब ना इसके बाएं तरफ, अगर टी इस साइड आ जाएगा तो इस साइड तो कोई है ही नहीं। तो ये पता चल गया है कि टी के बाएं जो बाएं तरफ है, हमेशा ये याद रखिएगा ब और द, यानी कि इस साइड यहाँ पे टी रहेगा तब ना इसके बाएं तरफ यहाँ पे पी होगा। तो ये समझ में आएगा कि जो कॉर्नर पे दाहिना साइड से जो बैठा है वो टी है, और जो इस कॉर्नर पे कौन है, आर हो जाएगा। जो बायां साइड से बैठा है वो कौन हो ए, ए, कौन हो जाएगा, वो आर हो जाएगा। उसके बाद ये तो क्यू और एस तो यहाँ है, क्यों क्यू और एस यहाँ हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे स्पष्ट किया है टी के जस्ट बाएं ओर पी बैठा है। तो कुछ इस तरह का जो सीरीज है वो बन के आएगा कौन, R Q S P T, इस तरह के लोग बैठे हुए हैं और किधर की ओर मुंह करके, उत्तर की ओर, नॉर्थ की ओर मुंह करके बैठे हुए हैं। उसके बाद क्वेश्चन क्या पूछा है ये तो देख लीजिए, जो इंपॉर्टेंट है मुद्दा वाला बात है वो देख लेते हैं। तो क्या है देखिए, पी टी के बाएं ओर निकटतम बैठा है, तो पंक्ति के मध्य में कौन बैठा हुआ है, बीच में बोला है कौन बैठा हुआ है, पांच लोग हैं तो उसके बीच में कौन बैठा हुआ है, दो इधर दो इधर, तो बीच में कौन, एस बैठा हुआ है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एस कहाँ पे है तो देखते हैं, एस यहाँ आ जाएगा, कहाँ, एस ये आ जाएगा। ओके, तो एस यहाँ पे आ जाएगा यानी कि इसका आंसर डी हो जाएगा। ओके, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। अब देखिए मिरर का क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिए गए संयोजन को सही ए, सही दर्पण छवि का चयन करें। जब दर्पण के नीचे दिए, देखिए यहाँ पे दर्पण कहाँ गया है, नीचे रखा गया है, तो नीचे रखा गया इसमें अलग इमेज बनता है। अगर वही इसके दाईं ओर रखा जाता तो वहां पे इमेज अलग बनता है। याद रखिएगा, जो कभी-कभी आपके दाईं ओर पूछ लिया जाता है, आ यहाँ पर ये क्वेश्चन थोड़ा हार्ड हो जाता है क्योंकि नीचे वाला में क्या होता है, या दाईं ओर वाला में क्या होता है, जो अगर दाईं ओर दर्पण रखा जाता है तो इसमें क्या होता है, दायां बायां चेंज होता है। लेकिन अगर नीचे रखा जाएगा ना, दर्पण अगर नीचे रखा जाएगा तो इसमें ऊपर नीचे चेंज हो जाता है। क्या हो जाता है, ऊपर और नीचे चेंज हो जाता है। जैसे देखिए टी यहाँ पे इस तरह दिख रहा है तो यहाँ पे कुछ इस तरह दिखेगा, तो ये तो है। वाई यहाँ पे इस तरह दिख रहा है तो यहाँ पे दर्पण में कुछ, दर्पण में कुछ इस तरह के ओपन दिखेगा। उसके बाद देखिए सिक्स इस तरह दायां बायां चेंज नहीं होगा इसमें, याद रखिएगा जब मिरर नीचे रहता है तो दायां बायां चेंज नहीं होगा। तब इस तरह इस तरह देखिएगा ना तो आपका इसका जो सही उत्तर आ जाएगा वो बी वाला आ जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए ये टी उल्टा हो गया, वाई भी उल्टा हो गया, सिक्स भी और ए में भी सिक्स यहाँ पे सही है, सिक्स तक सही है ए में, लेकिन क्या है एल के साथ यहाँ पे एल भी यहाँ पे सही है, लेकिन यहाँ पे फोर है जो देखिए फोर यहाँ पे क्या है ऊपर नीचे तो आ गया है, ये भी सेम दिया गया है, फोर तक भी यहाँ पे सेम दे दिया गया है, लेकिन देखिए टू में टू के साथ यहाँ पे खेल खेल दिया गया है जो दायां बायां देखिए ये कुछ टू इस तरह फाइव जैसे टू देखिए यहाँ पे टू आपको यहाँ पे इस साइड मतलब दाहिना साइड दिख रहा है, लेकिन इस साइड क्या बायां साइड कर दिया, इसलिए ए नहीं होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बी हो जाएगा। बी में क्या है देखिए फाइव है तो फाइव तो यहाँ पे ये दिख गया, उल्टा उल्टा क्रम में कुछ इस तरह के दिखेगा, लेकिन बी में ये हमेशा किस साइड रहेगा, दाहिना साइड रहेगा। दाहिना साइड है तो दाहिना साइड ही आपको देखिए है ना, ये दो में जो दो नीचे वाला निकला हुआ है वो नीचे दाहिना साइड है, लेकिन ए में ये जो निकला हुआ है बायां साइड कर दिया है, वो कारण ए नहीं होगा। मतलब बाद बाकी सब मतलब सेम है ए और बी में, केवल दो के कारण ए नहीं होगा और बी हो जाएगा। और सी और डी में तो आपको ये छः और ये और ये देखिए एल से ये कट जा रहा है, यानी कि सी डी नहीं होगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। यानी अगर मान लीजिए सिंपल भाषा में है, अगर मिरर क्या दाहिना साइड बायां साइड दाहिना साइड रखा रखा रहेगा तो उसमें दायां बायां का चेंज होगा, अगर ऊपर नीचे रखा रहेगा तो उसमें क्या होगा, जो अंक है उसका ऊपर नीचे हो जाएगा। तो ये अगर समझ गए ना तो ये मिरर वाला क्वेश्चन यो हवा में उड़ा दीजिएगा। तो आज का क्वेश्चन हम लोग यहीं रहने देते हैं। अगर आप लोगों ने ई बुक नहीं लिया है तो ई बुक ले सकते हैं। ई बुक में मात्र सेवेंटी रुपीज में आपको क्या मिल जाएगा, एप्टीट्यूड भी मिल जाएगा, रीजनिंग भी मिल जाएगा, General Awareness भी मिल जाएगा और जनरल इंग्लिश भी मिल जाएगा। ऑल सब्जेक्ट बोले, ऑल सब्जेक्ट बोले चारों सब्जेक्ट, चार सब्जेक्ट से क्वेश्चन कितने आएंगे, 75 आएंगे। 75 क्वेश्चन 75 मार्क्स के पूछे जाएंगे। तो वही जो नया पैटर्न है, नया पैटर्न के आधार पे क्या है, ये ई बुक तैयार किया गया है। फिर से मैं बता दूं कि ई बुक आपको पीडीएफ फॉर्मेट में भेजा जाएगा, न कि हार्ड कॉपी में भेजा जाएगा। आप पेमेंट कीजिएगा, पेमेंट कैसे करना है, ये जो नंबर दिया गया है seven five six four eight six four four five nine, इस नंबर पे पेमेंट कीजिएगा। पेमेंट जैसे ही आ जाएगा वो पेमेंट स्क्रीनशॉट हमें इसी नंबर पे व्हाट्सअप कीजिएगा, उसके बाद मैं आपको ई बुक सेंड कर दूंगा। और उसके साथ हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के बीच भी शेयर कीजिए, ताकि एक जैसे जितने लोग जुड़िएगा तो एक अलग मोटिवेशन के साथ क्लास आएगा। और आप DRDO का ये इतने सारे पोस्ट है, इसका मतलब जो टेंशन है वो छोड़ दीजिए। क्लास जैसे चारों सब्जेक्ट का आ रहा है झमाझम तरीके से, एप्टीट्यूड का भी आ रहा है, रीजनिंग का भी आ रहा है, General Awareness, General Awareness में हिस्ट्री, ज्योग्राफी, साइंस वगैरह आ ही रहा है, साथ में करंट अफेयर्स भी आ रहा है और जनरल इंग्लिश का भी आ रहा है। चारों subject study with Crazy Guru जो का जो टीम है वो आपको पढ़ा रहा है, आपको तैयारी करवा रहा है, तो फिर इधर उधर क्यों, बस आप study with Crazy Guru team के साथ बने रहिए और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, ताकि जो भी नोटिफिकेशन होगा, जो पीडीएफ होगा उसमें सेंड किया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई डाउट है तो क्या करना है, कमेंट में पूछना है और उसके बाद क्या करना है, उसका रिप्लाई नेक्स्ट वीडियो में आपको जरूर मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत।